क्या आप ओपो की लावर्स हो आपका बाजेट है 11,000 रूपीस लेकर 12,000 रूपीस के आसबास उसी में आप चाहते हूँ ओपो की तरफ से 5G स्मार्टफून पर्चेस करने के लिए तो गैस आपका इंतजर खतम होने वाला है क्योंकि गैस ओपो ने चाइना पर लांच कर दिय उसका ए सीरी का सस्ते में 5G स्मार्टफून जिसका नाम रखा है ओपो ए 55 5G स्मार्टफून बहुत जल्त आने वाला है और जो स्मार्टफून होने वाला है सस्ते में 5G स्मार्टफून आज इस वीडियो में इसका स्प्रेसिविक एसान और स्मार्टफून क्या प्राइस म सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बिल्को और में क्लिक करिए पहला बात कर लेते हैं स्मार्टफून की बिल्को आलेटियों की डिजाइन के बारे में स्मार्टफून आने वाला है पॉली कार्वोनीर बॉडी के साथ स्मार्टफून की पीछेगे रहने वाला है ट्रिप्ल कैमेरा सेट आपसे एल interpretation और इसका जो फींगर्फीन सेंसर भनेवारा है साइडंउंड फींगर्फेन सेंसर स्मार्टफोन आने वाला है MediaTek Diamond City के तरफ से 700 चिपसेट के साथ जो की एक Octa-Core चिपसेट है और इसका जो Clock Speed Run करता है 2.2 GHz में इस चिपसेट 5G को सपोर्ट करता है तो अब मान के चल सकते हो स्मार्टफोन के अंदर जो Gaming Performance दगीना को मिलेगा काफी अच्छा करता है इसका जो Selfie Camera होने वाला है 8 Megapixel योगी गैस Camera के लिए आपको compromise करना पड़ेगा इसके बाद जान लेते स्मार्टफोन की storage के बारे में स्मार्टफोन आने वाला है 6GB 1208G वाला equivalent storage के साथ इसके बाद जान लेते स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में स्मार्टफोन आने वाला है 5000 mAh बैटरी के साथ और इन बोक्स आने वाला है 10W का charger के साथ इसके बाद जान लेते स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में स्मार्टफोन आने वाला है 6.5 इंच HD PLUS डिस्प्ले के साथ एक IPS LCD डिस्प्ले यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर रहने वाला है वाटर ड्रॉप नॉच और स्मार्टफोन आने वाला है नॉर्माल 60 Hz रिफ्रेस रेट के साथ यहोंगी डिस्प्ले के जो स्पेसिविगेशन ओफर कर रहा है देखा जाए तो 12,000 रुपिस के अंदर काफी अच्छा गसा होने वाला है इसके बाद जान लेते स्मार्टफोन के लॉंच डेट के बारे में काफी सरा तुमास बगर आ रहा है स्मार्टफोन मार्च की फास्ट टुइंग में दूस् सी बाद भी रहने वाला है कि आप एक साइट हो कि नहीं ओपो ये 55 5G स्मार्टफोन के लिए कॉमेंट बोक्स में जोरू बितनस्तों क्योंकि दूस्तों सबकर आए तो अलग-अलग होता है उमिद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए होगा उमिद करता हूँ मैंने पर फॉलो भी कर सकते हो तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले एक फ्रेस वीडियो में तब तक के लिए बाई फ्रेंस टेक क्यार फ्रेंस